दोस्तों अगर आपको सच्छे दिल से लगता है कि भारत ये टीम अगला T20 मुकाबला जीतेगी तो इस वीडियो को पूरे दिल से लाइक करें भारत और नियुजीलेंड के बीच खेले गए पहले T20 में भारत मैच को 80 रनों के बड़े अंतर से हार गया इसलिए दूसरे T20 में भारती एक टीम में कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं दोनों टीमों के बीच सीरीज का दूसरा मुकाबला कल सुबह 11.30 मिनट से खेला जाएगा दोस्तों हम आपको बता दएं कि पहला T20 मुकाबला 12.30 मिनट को शुरू हुआ था और यहां मुकाबला 11.30 मिनट को शुरू होने वाला है इसी वज़े से अगर आप पिछले मैच के समय अनुसार चले तो आप मैच की शुरुआत के रुमान चक एक्शन मिस कर बैठोगे वैसे भारतिय टीम यहां मुकाबला जीत कर सीरीज में जरूर बराबरी करना चाहेगी पहले टीट 20 में मिलीहार को बुलाकर दूसरे टीट 20 में जीत के इरादे से उतरेगी भारतिय टीम और सीरीज को एक-एक से बराबर करना चाहेगी फिलहाल नियूजीलेंड सीरीज में एक शुन्य से आगे है कल होने वाले दूसरे T20 से शिखरदवन, हार्दिक पांडिया और खलील एहमद को बाहर बैठाया आए जा सकता है और टीम में शुबमन गिल, कुल दीप यादव और सिदार्थ कॉल को शामिल किया जा सकता है क्योंकि पहले T20 में भारतिय टीम का प्रदर्शन बहुत खराब रहा दोस्तों आपको क्या लगता है क्या रोहित शर्मा इस मुकाबले में शतक जड़कर भारतिय टीम को जीत दिला पाएंगे आप अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर दें